काला ढूगी के चक्लुवा शेत्र में पिता ने अपने बेटे पर कुलहाडी से वार कर दिया जिसके बाद परिवार जनों ने बेटे को काला ढूगे सामुदाइक स्वास्त कींडर में ले जाया गया जिसके बाद डॉक्टर नियों से हलतवानी रैफर किया जिसमें बेटे क हलत गम भीर बनी हुई है वही जानकरी कनुसा चकलुवा के विद्रामपूर निवासी नरेंडर प्रसाद ने घर में सो रहे अपने पुत्र अनिर प्रसाद पर कुलहाडी से प्रहार कर दिया घटना के बाद थाना अध्यक्ष राजबेर सिंग नेगी के निर्देशन में उपनिरिक्षक कमित जोशी ने मैय पुलिस बल के तौरेत कारवाई करते हुए अभियोकते नरेंडर प्रसाद को ग्रिफतार कर लिया काला धूंगी से मुकेश चिंबाल की रिपोर्ट बिदरामपूर चकलवा में नरेंडर प्रसाद और इनके पुत्र अनिल प्रसाद जिनका आए जिन दोनों में विवाद रहता है तो कल पराता के समय नरेंडर प्रसाद ने अपने पुत्र अनिल को सराप के नसे में कुलाडी से मार दिया जो इस समय आईसीव में भाटती है और जिसकी स्थिति घंबीर बनी विए अब धुक्तु नरेल पसाथ को पुलिस वारा करता कर लिया गया है और बाद मेडिकल इसे माननी नहीं नहीं करने सब पेस किये लिए